हे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वेदांता शेयर के बारे में। इसके रिगार्डिंग एक नोटिस कल निकल के आ रहा है, एक न्यूज़ निकल के आ रही है, वो न्यूज़ देखेंगे और क्या इफेक्ट उसका रहने वाला है वो भी देखने की कोशिश करेंगे। और देखिए, कल जो है इसने नेगेटिव में रिटर्न दिया है zero point eight eight percent और दो सौ सतहत्तर पे ये बंद हुआ है। तो नीचे के लेवल जो रहेंगे लगभग लगभग 260 के आसपास के रहेंगे, उसके साथ आप ख़रीदारी कर सकते हैं। बाकी नोटिस देख लेते हैं क्या रहा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे एक मोटिवेशन मिलता है हमें और वीडियो बनाने के लिए हम प्रेरित होते हैं। तो चलिए सीधे चलते हैं नोटिस पर। देखिए, अभी हम आ चुके हैं नोटिस पर सीधे। वेदांता का ये नोटिस है और ये कल ही आया है डेट में 19 अक्टूबर को। और किस रिगार्डिंग है देखिए, सब्जेक्ट देख लेते हैं इसका। सब्जेक्ट है notice of meeting, sorry notice of board meeting, closure of trading window and schedule of investor call on financial result. मतलब देखिए, नोटिस बोर्ड मीटिंग के लिए है, ये बोर्ड मीटिंग होगी जिसमें ट्रेडिंग विंडो को जो है अभी बंद कर दिया गया है और फाइनेंशियल रिजल्ट का ये जो है एक शेड्यूल निकाला है इन्होंने उसके लिए। और देखिए 28 अक्टूबर को ये होने वाला है रिजल्ट घोषित हमारा, ये मीटिंग भी 28 अक्टूबर को है। और साथ ही साथ आप देखेंगे तो जो इनसाइडर ट्रेडिंग विंडो होती है उसको बंद कर दिया गया है 1 अक्टूबर से और 30 अक्टूबर तक ये बंद रहेगी इस बीच। साथ ही साथ अगर आप रिजल्ट के रिगार्डिंग कुछ डिस्कस करना चाहते हैं तो आप ये नंबर्स दिए हुए हैं, ये यूनिवर्सल नंबर हैं। इंडिया में अगर आप रहते हैं तो इस नंबर पर टोल फ्री में आप कॉल कर सकते हैं। और ये सारे नंबर्स हैं इंटरनेशनल भी कुछ जो टोल फ्री हैं सब। नीचे भी आप देखेंगे तो टोल फ्री इंटरनेशनल नंबर हैं। जिस देश में भी आप मतलब इस समय हैं बैठे हो, वहाँ से आप अपने अगर इन्वेस्ट आपने कर रखा है इस कंपनी में तो आप इसको कॉल करके कुछ डिस्कस कर सकते हैं इसके बारे में। और देखेंगे साढ़े पाँच से साढ़े छः के बीच अट्ठाईस अक्टूबर को ये मीटिंग होगी। लेकिन अगर आप बाहर हैं, कहीं विदेश से देख रहे हैं इसको, तो विदेश से अगर आप कॉल करना चाहते हैं तो पहले आपको रजिस्टर करना होगा। ये लिंक दिया हुआ है, इस लिंक पर। तो दोस्तों देखिए, जैसे ही ये जो है हमारा रिजल्ट ये घोषित होगा, उसके बाद कंपनी जो है डिविडेंड देखते हुए भी दिखाई दे सकती है। साथ ही साथ जैसे ही रिजल्ट आएगा, क्योंकि रिजल्ट इसका जो है एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि बहुत शानदार रिजल्ट आएगा, तो उसके बाद जो है कंपनी का शेयर आपको भागते हुआ दिखाई दे सकता है। और टारगेट जो रहेंगे वो पहले रहेगा, देखिए शेयर का जैसे ही इसका रिजल्ट आएगा तो शेयर तो भागना ही है, और टारगेट जो रहेगा 300 के आसपास का पहले रहेगा, 300 305 का, और इसको तोड़ता है तो 325 तक ईजिली हमको रिटर्न मिल सकते हैं। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।